हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ixamBee के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। सो गाइज, आप सभी को पता है कि 18 दिसंबर 2022 में FIFA ने अपना लास्ट जो कि फाइनल मैच है वो खेला और लास्ट मैच में यहां पे आपने देखा कि अर्जेंटीना ने फ्रांस को हरा दिया। अब यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि FIFA जो है दुनिया का सबसे ज्यादा देखे जाने वाला एक स्पोर्टिंग इवेंट है। दूसरे नंबर पे कौन है ये आप मुझे कमेंट पे बता देना। दूसरे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे क्या है, अभी तक का सबसे महंगा Football का जो World Cup है FIFA, ये 2022 वाला ही था। किस कंट्री में हुआ ये मैं आपको आगे बताऊंगा। तो गाइज ये एक सबसे इंपॉर्टेंट स्पोर्टिंग इवेंट है और इससे रिलेटेड आपको बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। तो हम इस वीडियो में सारे के सारे फैक्ट्स को जानने की कोशिश करेंगे, FIFA की हिस्ट्री से लेकर आगे कौन-कौन से क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे वो भी मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूं। तो चलते हैं हमारे वीडियो की तरफ। तो गाइज सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि भाई FIFA का यहाँ पे जो FIFA है उस जो एब्रीवेशन है उसका फुल फॉर्म क्या है। तो देखिए ये ना जो फुल फॉर्म है ये एक फ्रेंच फुल फॉर्म है, जो ये फुल फॉर्म बताई गई है इसकी वो क्या है यहाँ पे देख लीजिए, federation internationale de football association. ये एक फ्रेंच लैंग्वेज का वर्ड है, सो इसीलिए इसका प्रोनाउंसिएशन ऐसा है। अगर मैं बात करूं यहाँ पे इंग्लिश, जो इसका फुल फॉर्म है इंग्लिश का, that is international federation of association football, ठीक है, ये इसका एक इंग्लिश वर्जन है जो कि FIFA का एक तरीके से फुल फॉर्म है। अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ इसकी स्टैब्लिशमेंट से, ठीक है, तो इसकी स्टैब्लिशमेंट आप देख रहे हो 1904 21 मई। अब FIFA क्या है, क्या FIFA एक ऑर्गेनाइजेशन है, क्या FIFA एक वर्ल्ड की एक कमेटी है, या फिर एक वर्ल्ड का एक तरीके से आप बोल सकते हो ऑर्गेनाइजेशन? ऐसा कुछ भी नहीं है। FIFA एक क्या है, non profit organisation, non profit organisation. तो दूसरा सवाल यहां पे ये आता है कि ये विनिंग टीम को 42 मिलियन डॉलर कैसे देते हैं। फिर देखिए FIFA के बहुत सारे प्रोग्राम चल रहे हैं पूरी दुनिया में, जैसे कि आपने देखा होगा पॉवर्टी एलिवेशन, ठीक है, और फूड हंगर प्रोग्राम भी ये लोग चलाते हैं with the help of United Nation, with the help of WHO। तो एक FIFA world में एक अच्छा कॉज, अच्छा काम भी कर रही है, जिस वजह से यहाँ पे आपने देखा होगा कि बहुत सारा, बहुत जगहों पर आपको FIFA का नाम देखने को मिलता है ड्यू टू यहाँ पे इनकी बहुत सारी जो इनिशिएटिव चलते हैं। इसकी स्टैब्लिशमेंट कहाँ पे होती है, इसकी स्टैब्लिशमेंट यहाँ पे 7 से 8 लोग ऐसे होते हैं जो दुनिया में इस गेम को बहुत आगे बढ़ाना चाहते हैं। बहुत ही, एक तरीके से आप ये बोल सकते हो वैसे लोग थे, विख्यात लोग थे। उन्होंने एक ट्रीटी साइन करी, कहाँ पे, पेरिस फ्रांस में। किनके द्वारा करी गई, कौन इन सबको एक साथ लेके आया, that is यहाँ पे आप देखोगे रॉबर्ट ग्यूरिन। ये जो रॉबर्ट ग्यूरिन थे ये फ्रांस के रहने वाले थे, ठीक है, यही इसके जो FIFA के फर्स्ट प्रेसिडेंट भी बनते हैं। और इसका जो हेडक्वार्टर है ये एग्जाम में आता है, that is Switzerland Zurich में। और यहाँ पे टोटल अभी मेंबरशिप कितनी है, 211 जो है इसके मेंबरशिप है। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ सारे के सारे कंट्रीज नहीं है, कुछ यहाँ पे ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं इसमें जो इसकी पार्टनर है, जैसे कि आपको यहाँ पे मिल जाएगा बहुत सारे क्लब्स, Football के क्लब्स भी मिल जाएंगे जो इसके पार्टनर हैं, ठीक है। तो सारी कंट्रीज ही नहीं है, ये आप यहाँ पे समझ लेना कि सारी कंट्रीज ही नहीं है, कुछ यहाँ पे एसोसिएशंस भी है। प्रेसिडेंट अभी वर्तमान में कौन है? ज्ञानी इन्फेंटिनो, जो कि एक स्विस जर्मन फुटबॉलर हैं, एक तरीके से Football एडमिनिस्ट्रेटर भी आप उन्हें कह सकते हो। और 2016 से आप ये देख रहे हो कि यही लगातार बनते आ रहे हैं और 2019 में ये दोबारा से री इलेक्ट हुए थे as a president of FIFA. तो ये हुआ गाइस कुछ FIFA के बारे में। अब FIFA ने क्या करा है ना, वर्ल्ड को यहाँ पे आप देखोगे छह पार्ट्स में डिवाइड करा है। अगर मैं बात करूं यहाँ पे क्यों करा है, तो यहाँ पे जो इनकी प्रेसिडेंसीज है आप ये कह सकते हो, या फिर आप ये बोल सकते हो जो होस्ट नेशन है FIFA का। अब हर कंट्री चाहता है कि FIFA World Cup उनके देश में हो ताकि वो उससे और रेवेन्यू जनरेट कर सके, वर्ल्ड में उनकी प्रोस्पेरिटी बढ़े। तो यहाँ पे हर कंट्री को यहाँ पे देखा जाता है कि कितना वोट मिला है। यहाँ पे आप देख रहे हो जो छह पार्ट है, छह पार्ट में FIFA ने डिवाइड करा है। जैसे कि आप देख रहे हो एशिया एंड ऑस्ट्रेलिया को एएफसी, ये वाला आप यहाँ पे देख रहे हो एशिया और ऑस्ट्रेलिया वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट आप देख सकते हो, ठीक है। दूसरा हो गया यहाँ पे सीएफ, जिसे हम बोलते हैं अफ्रीकन पार्ट, ये आप देख रहे हो कॉनकैफ हो गया जो कि आप बोल सकते हो नॉर्थ अमेरिका, और कॉनमेबल हो गया होगा साउथ अमेरिका हो गया। ओएफसी यानी कि ओशिनिया आप ये देख रहे हो यहाँ पे, that is the yellow colour Oceania. और यूएफए आपने चैंपियनशिप भी देखी होगी जो कि पुर्तगाल जीती थी, that is Europe, Europe वाला आप भाग ये वाला देख सकते हो जिसमें इन्होंने रशिया को भी लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि छह पार्ट्स में इन्होंने डिवाइड करा है। अच्छा, अब यहाँ पे क्वेश्चंस क्या आएंगे? क्वेश्चंस यहाँ पे ये आने वाले हैं कि जो FIFA का लोगो है उसका मतलब क्या है। तो FIFA का जो लोगो है ये आप देख रहे हो पर्टिकुलरली डिपिक्ट करता है किस चीज को, इन्फिनिटी के मॉडल को। इन्फिनिटी आप ये बोल सकते हो एक तरीके से। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, ये जो यहाँ पे वेव्स हैं ये सैंड ड्यून्स को रेफर करती हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे आप देख रहे हो ये एट डिपिक्ट करता है, तो ये जो एट है ये वेन्यू स्टेडियम्स को रेफर करता है कि यहाँ पे कितने स्टेडियम्स में ये गेम खेला जाएगा। तो ये एट हो गए। कतर में हुआ है इस बार का World Cup 2022। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज 300 मिलियन डॉलर इसमें टोटल खर्चा है। अभी तक का सबसे महंगा, सबसे ज्यादा पैसा लगने वाला गेम स्पोर्टिंग इवेंट भी ये हो गया, सबसे ज्यादा महंगा एक तरीके से World Cup, FIFA World Cup भी आप इसे कह सकते हो। दूसरे इंपॉर्टेंट चीज, होस्ट कंट्री कौन सी है, तो होस्ट कंट्री यहाँ पे आप कतर देख रहे हो। पहली ऐसी कंट्री, मुस्लिम कंट्री आप ये बोल सकते हो, ये कौन सी हो चुकी है यहाँ पे, कतर हो चुकी है, ठीक है। तो मुस्लिम वर्ल्ड में पहला आपको यहाँ पे कंट्री देखने को मिलेगा अरब वर्ल्ड में, तो ये आपको मिलेगा कतर। दूसरे इंपॉर्टेंट चीज कि ये कौन सी एशियन कंट्री है, क्या ये पहली एशियन कंट्री है जिसने FIFA World Cup करवाया? नहीं, 2002 में यहाँ पे आप देख रहे हो साउथ कोरिया और जापान ने पहले भी FIFA कंडक्ट करा चुके हैं और ये दूसरी एशियन कंट्री है जिसने कंप्लीटली अपने ही जगह पे या फिर आप ये बोल सकते हो एशिया में ही सारे के सारे मैचेस को कंडक्ट करवाया है। तो ये दूसरी कंट्री है, यहाँ पे आप इस चीज को ध्यान रखना, एग्जाम में आएगा। तो डेट्स है आपकी 20 नवंबर से 18 दिसंबर जो कि फाइनल था। ओके, 28 दिन तक चला है और अभी तक का आप ये बोल सकते हो 2002 के बाद या फिर 1998 के बाद ये सबसे कम दिनों तक चलने वाला World Cup है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे क्या है कि आपने देखा होगा अमूमन यहाँ पे नवंबर और दिसंबर के महीने में ही World Cup होता है, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि यहाँ पे जो World Cup है वो विंटर्स में हुआ है, क्योंकि आप देखोगे इसके बाद जो मौसम आएगा कतर में बहुत ज्यादा गर्म हो जाएगा, वहां पे खेलने लायक स्थिति नहीं रहती है। टीम टोटल कितनी है तो यहाँ पे 32 टीम है जो कि 5 कन्फ्रंटेशन से है। 5 कन्फ्रंटेशन मैं आपको बता चुका हूं, जो कि मैंने आपको 6 बताया था, उसमें वो लोग ओशेनिया को नहीं लेते हैं, ओशेनिया वाले भाग को, जैसे ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, न्यू गिनी, तो वो सब चीजें नहीं आती हैं। वहां पे आप गिनी देश भी देख रहे हो, ईस्ट टिमोर भी देख रहे हो, वो सब देश नहीं आते हैं। तो 5 कन्फ्रंटेशन से आपको 32 टीमें देखने को मिलेगी। और ये जो 2022 वाला World Cup है, ये 2022 वाला जो World Cup है ये लास्ट World Cup है 32 टीमों के साथ। जो आप अगला 2026 वाला World Cup देखने वाले हो जो कि 3 देशों में होने वाला है, नॉर्थ अमेरिका के आपका यूएस, कनाडा और मैक्सिको, इसमें जो टीम्स होंगी वो टोटल 48 टीम होने वाली है। ठीक है, तो यहाँ पे आपने ये चीज ध्यान देना है जो मैं आपको बता चुका हूं, जो कि एग्जाम में आपके आने के चांसेस बहुत ज्यादा बनते हैं। अब देखिए 2022 के World Cup में क्या-क्या चीजें कैसे कैसे हुई हैं। तो यहाँ पे आप देखिए चैंपियनशिप किसको मिली, अर्जेंटीना को मिली है, तीसरी बार मिल चुकी है। सबसे ज्यादा बार World Cup जीतने वाला देश कौन सा है, ब्राजील है। और इससे पहले फ्रांस और अर्जेंटीना दो दो बार जीत चुकी थी, अब अर्जेंटीना का यह तीसरा खिताब है। फ्रांस को पिछले बार भी आपने देखा होगा ये डिफेंडिंग चैंपियन थी, पिछले बार भी इन्होंने 2018 का World Cup जीता है। किसको हराकर, क्रोएशिया को हराकर 4-2 से पेनल्टी शूटआउट में। और जो थर्ड प्लेस थी इस बार क्रोएशिया को मिली है, और क्रोएशिया पिछले बार सेकंड प्लेस में थी, रनर अप थी। और फोर्थ प्लेस इस बार मोरक्को को मिला है। मोरक्को पहली ऐसी कंट्री है, मुस्लिम कंट्री है, जिसने आपने देखा होगा कि ये Quarter-Final तक पहुंची थी। ठीक है, और फर्स्ट मैच कब खेला गया, नवंबर 21 को खेला गया। और पहला मैच किसके तरफ से खेला गया था, इंग्लैंड और ईरान के बीच में खेला गया था। अब मैं आपको यहाँ पे एक और फैक्ट बता देता हूं। देखिए कतर की टीम को डायरेक्टली यहाँ पे एंट्री मिलती है World Cup में। ठीक है, अब World Cup में जब एंट्री मिलती है FIFA World Cup में, तो उनकी टीम तीनों ही मैच हार जाती है। और कतर की जो टीम है वो पहली ऐसी टीम बन चुकी है जो अपना पहला होस्ट मैच जिन्होंने खेला था वो हारने वाली पहली कंट्री है। तीनों की तीनों मैच हारने वाली भी पहली कंट्री भी है और वही कंट्री है जिसने होस्ट कराया था। तो जो कंट्री होस्ट कराती है उसकी टीम को यहाँ पे डायरेक्टली एंट्री मिल जाती है, तो वो कंट्री भी पहली बन गई है जिसने अपने तीनों के तीनों मैच हार दिए हैं। तो चैंपियंस को कितना पैसा मिलता है, तो यहाँ पे आप देख रहे हो 42 मिलियन, रनर अप को मिलता है 30 मिलियन, थर्ड प्लेस वाले को मिलता है 27 मिलियन, फोर्थ प्लेस वाले को मिलता है 25 मिलियन, जो कि कंट्री के हिसाब से उनको दिया जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो जो जो लास्ट फाइनल मैच था वो कहां पे खेला गया था, लसेल स्टेडियम में, जो कि 18 दिसंबर 2022 का जो आपका संडे है उसमें खेला गया था। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस कि भाई कौन कौन से जो एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं। आपने देखा होगा golden boot का क्वेश्चन आएगा, FIFA में golden boot किसको मिला, तो golden boot क्या होता है, golden boot होता है यहाँ पे टॉप स्कोरर, यानी कि जिसने सबसे ज्यादा स्कोर किया है। तो काइलिन एम्बापे, ये जो काइलिन एम्बापे है जो फ्रांस के प्लेयर हैं, फ्रांस के कैप्टन भी हैं, इन्होंने सबसे कम उम्र के, आप ये बोल सकते हो फ्रांस के सबसे कम उम्र के जिन्होंने फाइनल में हैट्रिक मारी है, ये वैसे प्लेयर भी बन चुके हैं। ऑफ और यहाँ पे आप देखोगे जो हमारा FIFA 2022 है कतर वाला, इसमें इनको golden boot भी मिला है जो कि होता है टॉप स्कोरर का। तो यहाँ पे काइलिन एम्बापे जिन्होंने 8 गोल किए हैं टोटल, और आपने देखा होगा यहाँ पे कि इन्होंने हैट्रिक भी मारी है फाइनल में। तो यहाँ पे ये फ्रांस के प्लेयर हैं, तो ये आप हैट्रिक देख रहे हो World Cup में मारने वाले फाइनल्स में, तो ये बन चुके हैं। लेकिन क्या ये पहले ऐसे बंदे हैं? नहीं, इनसे पहले भी जो जियोफ हर्स्ट हैं, इन्होंने 1966 में फाइनल में यहाँ पे golden boot जीता था और उन्होंने टोटल स्कोर जो किया था वो 8 गोल्स का किया था इस टूर्नामेंट में, और इससे पहले ये हैट्रिक मार चुके हैं, यानी कि दूसरे प्लेयर बन चुके हैं। और ऑब्वियसली ये फ्रांस की तरफ से तो पहले प्लेयर होंगे। अब यहाँ पे जो दूसरा मिला है गोल्डन ग्लव मिला है। अब ग्लव से आप समझ जाओगे कि ये गोलकीपर को ही मिला होगा। तो ये जो अर्जेंटीना के गोलकीपर हैं जिनका नाम है एमिलियानो मार्टिन्स, ठीक है, ये है अर्जेंटीना के गोलकीपर, इनको मिला है गोल्डन Gloves जो कि Qatar 2022 FIFA World Cup का है। अब यहाँ पे तीसरा आता है सबसे इंपॉर्टेंट लियोनेल मेसी का अवार्ड, इनको कौन सा अवार्ड मिला है, तो यहाँ पे आप देखोगे सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा होता है, golden ball. Golden ball किसको मिलता है? टॉप स्कोरर का आपको golden boot मिल गया काइलियन एम्बापे को, और यहाँ पे आपने गोल्डन Gloves भी देखा। तीसरा आता है यहाँ पे बेस्ट प्लेयर। बेस्ट प्लेयर आपको दिख रहा होगा 35 साल के लियोनेल मेसी अर्जेंटीना के कैप्टन हैं, वर्तमान में पेरिस पीएसजी से, पेरिस सेंट जर्मेनिया से खेलते हैं। और आपने देखा होगा सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इससे पहले ये बार्सिलोना से खेलते थे 10 सालों तक, ठीक है। अब ये इनका लास्ट World Cup था, ये इनका लास्ट World Cup था और ये 35 साल की उम्र में इन्होंने अपना ये लास्ट World Cup खेला और लास्ट World Cup इन्होंने अपना जीता भी। हालांकि आपने देखा होगा 37 वर्ष के क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने भी अपना ये लास्ट, एक तरीके से आप ये बोल सकते हो कि यहाँ पे World Cup खेला है पोर्तुगाल की तरफ से, पोर्तुगाल के वो कैप्टन भी थे। तो यहाँ पे आप देख रहे हो लियोनेल मेसी को मिला है golden ball और ये एग्जाम में आने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। ओके, तो यहाँ पे आप देख रहे हो अर्जेंटीना की जो कैपिटल है that is Buenos Aires. Okay, अब कुछ यहाँ पे आपको फैक्ट्स मैं बता देता हूं। फैक्ट्स आप देखोगे सबसे यंगेस्ट प्लेयर कौन से थे। हालांकि पिछले बार अगर मैं बात 2018 की करूं तो वहां पे काइलियन एम्बापे थे जो कि यंगेस्ट, सेकंड यंगेस्ट प्लेयर की लिस्ट में थे, और उससे ज्यादा भी आप यहाँ पे देख सकते हो जो कि यंगेस्ट प्लेयर हैं। तो यूसुफा मुकोको जो कि जर्मनी के प्लेयर हैं, हालांकि जो ये कैमरून में इनका बर्थ प्लेस है, तो यहाँ पे जर्मनी के ये खेलते हैं और यंगेस्ट प्लेयर थे अभी तक की World Cup 2022 में। तो ओल्डेस्ट प्लेयर की लिस्ट बहुत ज्यादा है, लेकिन यहाँ पे आप देखोगे मेसी हो गए, यहाँ पे क्रिस्टियानो रोनाल्डो हो गए, तो 35-37 वर्ष के लोग भी खेल रहे हैं। और लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इजिप्ट, इजिप्ट के गोलकीपर एसाम एल हार्डी जो कि एज उनकी 45 थी, वो यहाँ पे थे सबसे ओल्डेस्ट प्लेयर। तीसरे इंपॉर्टेंट चीज, तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये लास्ट ऐसा FIFA World Cup है 2022 का जिसमें 32 टीमें थी। इसके बाद आप टीमें कितनी देखोगे यहाँ पे 48 टीमें देखने वाले हो। और यहाँ पे आप देख रहे हो गोल्डन ball हो गई, गोल्डन ग्लव हो गया और golden boot हो गया, ठीक है। तो ये मैं आपको यहाँ पे बता चुका हूं एग्जाम पॉइंट से रिलेटेड चीजें। तो एग्जाम में ऐसी चीजें आने वाली हैं, आपको देखने को मिल जाएगा FIFA से रिलेटेड सारी। ऐसे ही नॉलेज के लिए आपने ixamBee के चैनल को सब्सक्राइब करना है। ऐसे ही वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूंगा। Thank you.